गम्मपद गाथा 32 ये अप्पमाद वग्गों की सबसे आखरी गाथा है इसमें बारहे गाथाएं हैं जिसकी ये आखिर है अप्पमाद रतो भिक्कू पमाद भैदसीवा ए भब्बो परिहानाए निब्बानस सेव संती के 31 जो गाथा थी इसमें और 32 की पहरी लाइन बिल्कुल सेम है यानि एक ची लाइन है उसमें कोई बदला नहीं है ये जो कथा एसकी वो इस पिकार है निगम वाशी एक जगे का नाम है वहां का एक बंदा है निगम शहर को बोलते हैं जहां सारे नाग लोग रहते थे उसको नगर या निगम या नागरिक या नागरिता नाग से ही बना हुआ सब्ध है तो निगम वासी एक जगे है वहाँ पे तिस्से इस्थिवर यानि तिस्से भिक्कू है वो ध्यान मगन है जैत्वन की ये घटना है तो जो तिस्से भिक्कू है वो बहुत ही अलपिक्छधारी है यानि के उनके पास सारी ख्षान की खतम हो चुकी है मगर सरीर को चलाने के लिए जितना भोजन उने चाहिए उतना भोजन वो प्राप करने के लिए जाते हैं नगरवासी उनका गाउं है तो वो नगरवासी गाउं में ही उनका समीप है वहाँ वो जाते हैं और सारे उनके सगे संबंदी है तो जो भी सगा संबंदी उनको देखता है वो उनको भिक्का दे देता है और भिक्का जितनी उन्हें सफिशेंट होती है उतनी वो लेके महाँ से चले आते हैं तो सारे भिक्कु संग में ये बात हुई कि जो तिस्से भिक्कु हैं, उन्होंने अभी अपना परिवार का मोह नहीं छोड़ा है, वो बारवार अपने गाउं जाते हैं और अपने सगे संबद्यों से मिलते हैं, चर्चा चली, क्योंकि विने की नियम के विरुद्ध है, चर्चा चली, मोह माया छोड़नी है, तो भग लेके आते हैं और उनसे मिलके आते हैं, तब जो तिस्से भिक्कु हैं, तिस्से इस्तिवर हैं, वो कहते हैं कि भगनवान मेरी इक्षा बहुत कम है, मैं बहुत कम खाना खाता हूं, इसलिए मैं समीब का जो गाउं है, वहां जाता हूं, वो मेरा ही गाउं है, और जो मुझ किसी से नहीं मिलता मैं और इसलिए कि मेरा समय बचे और मेरा जो आहारे वो कम है इसलिए मैं वहाँ जाता हूँ चुकि भगनवान तो बहुत आरपार का दूर का भी देख लेते थे बोडी लेंग्विज से बास से चीज से और अंदर तक का पूरा सॉफ्टेयर जान लेते थे इसलिए उन्हें पता जला है कि ये सच बोल रहा है तब भगनवान बुद्ध ने ये गाथा कही ये गाथा आखरी गाथा है अपमाद रतो भिक्कू यानि ए परमाद में जो भिक् वा माने या या वो पमाद से ढड़ता है ए भबो परिहानाए ए भबो का मतलब है ए योग भबो माने होता है योग है और ए भबो हो जाए तो अयोग है किसके लिए परिहानाए परि माने पूरी और हानाए माने हानी यानि कोई वो हानी के लिए अयोग है इसका मतलब है कि निबानस से वे संती के निबानस से का मतलब है निबान के लिए वे माने ही और संती के माने समीब जैसे कहते हैं कि यह हमारा बहुत संनिकट है यानि के समीब है तो संती के यानि कि ऐसा भिको निबान के बहुत ही करीब होता है वो अपने दुखों को जल्दी ही मुक्त कर लेता है यानि कि जो प्रमादी नहों एप्रमाद में रत रहता हो पिरमाद से भै खाता हो और जो बहुत ज़्यादा अपनी हानी करने के लिए आयोग हो जिसका नुकसान नहो नो सकता हो वो ऐसा भिक कुछ अपने निब्बान के करीब है यह है आखरी गाता एंपमाद वक्की धन्यवाद करी गाता एंपमाद